नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, मैं Aamir Khan आप सभी का स्वागत करता हूं। तो जैसा कि हम इंडियन हिस्ट्री की लेक्चर सीरीज पढ़ रहे थे और लास्ट लेक्चर में हमने मुगल सम्राट अकबर के संदर्भ में बातें स्टार्ट की थी और हमने देखा कि किस तरीके से मुगल सम्राट बैरम खां की मदद से पानीपत के द्वितीय युद्ध को जीतने के पश्चात दिल्ली के सिंहासन पर पुनः काबिज होता है। उसके पश्चात हम देखेंगे 1556 से 1560 में वो बैरम खां के संरक्षण में रहता है, उसे बैरम खां के संरक्षण काल के नाम से जाना जाता है। फिर उसके बाद हमने देखा कि बैरम खां की मृत्यु के पश्चात मुगल सिंहासन या मुगल प्रशासन जो है वो सीधा कहीं ना कहीं अकबर की धायमा माहम अनगा के हाथों में आ जाता है। इस समय को इतिहासकारों ने पर्दा शासन या पेटीकोट या हरम दल की सरकार के नाम से जाना है। देन उसके पश्चात हमने देखा जब हरम दल का प्रभुत्व खत्म हो जाता है तो अकबर स्वयं अपने साम्राज्य विस्तार की बागडोर अपने हाथों में लेता है और इसी, इसी क्रम में हम देखेंगे कि वो सबसे पहला जो अभियान शुरू करता है वो मालवा के विरुद्ध करता है। मालवा के शासक बाज बहादुर पराजित होकर उदय सिंह के, मेवाड़ के शासक उदय सिंह के शरण में चले जाते हैं। धीरे धीरे इसी प्रकार वो और भी कई सारे युद्ध लड़ता है और लास्ट जो हमने देखा वो कालिंजर का अभियान देखा, ठीक है, जिसमें रानी दुर्गावती जो है वो बहादुरी से लड़ती हुई वीरगति को प्राप्त होती हैं। जब ये सब कुछ चल रहा था उसी समय मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप के साथ समझौता करने के उद्देश्य से मुगल शासक अकबर के द्वारा चार शिष्टमंडल महाराणा प्रताप से मिलने के लिए भेजे जाते हैं, जिनमें मैं बता देता हूं, जिनमें जो पहला व्यक्ति था जो भेजा गया उस व्यक्ति का नाम था दोस्तों जलाल खां कूर्ची। जलाल खां कूर्ची। जलाल खां कूर्ची जब अपने उद्देश्य में सफल नहीं हो पाया उसके बाद अकबर किसको भेजेगा? मान सिंह को। आमेर के राजकुमार मान सिंह को उससे मिलने भेजता है। मान सिंह से भी अधीनता स्वीकार नहीं होती है। देन उसके बाद भगवंत दास जो हैं, भगवंत दास, भगवंत दास जो हैं वो महाराणा प्रताप से मिलने पहुंचेंगे। देन उसके बाद टोडरमल मिलने पहुंचेंगे। लेकिन कोई भी महाराणा प्रताप को अधीनता स्वीकार कराने के लिए राजी करने में सक्षम नहीं था। देन उसके पश्चात यहाँ पर एक व्यूह रचना रची जाती है महाराणा प्रताप से युद्ध लड़ने की, और एक भारी भरकम मुगल सेना जो है वो महाराणा प्रताप से लड़ने के लिए पहुंच चुकी है, जिसका नेतृत्व मान सिंह और आसफ खां जैसे योग्य सेनापतियों के हाथों में था। उधर दूसरी तरफ हाकिम खां सूरी और भील पूंजा ऐसे अन्य सरदारों के तरह हम देखेंगे कि मेवाड़ी सेना भी युद्ध के लिए तैयार हो चुकी है। और महाराणा प्रताप और अकबर के मध्य ये जो युद्ध होगा जून पंद्रह में आपको 18 जून भी मिल जाता है, कहीं 21 भी मिल जाता है, कहीं 22 भी मिल जाता है। आपको बस ये याद रखना है, ज़्यादातर जो प्रमाणित पुस्तकें हैं उनमें 18 जून की तिथि को सही माना गया है। तो 18 जून के दिन ये दोनों सेनाएं आमने सामने होती हैं और इस युद्ध को कहा जाता है हल्दी घाटी का युद्ध। हल्दी घाटी का युद्ध कहने के पीछे वजह है, राजस्थान के जो इतिहास के जो पितामह माने जाते हैं उनका नाम है दोस्तों colonel James Tod. Colonel James Tod जो हैं उन्होंने इस एरिया की मिट्टी के रंग के आधार पर, क्योंकि इस एरिया में जो मिट्टी पाई जाती है वो पीली मिट्टी पाई जाती है, इसीलिए उन्होंने इस युद्ध को नाम दे दिया हल्दी घाटी का युद्ध। सन 1572 में उदय सिंह की मृत्यु के पश्चात मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप बनते हैं। ठीक है, उन्होंने गोगु, उनका जो पहला राजाभिषेक होता है वो गोगुंदा में होता है। महाराणा प्रताप ने उदयपुर के बाद मेवाड़ को, मेवाड़ की जो राजधानी है वो कुंभलगढ़ स्थानांतरित कर दी। इस युद्ध में मुगल सेना का नेतृत्व आसफ खां और मानसिंह द्वारा, जबकि महाराणा प्रताप की तरफ से हाकिम खां सूर और भीलों की संयुक्त सेना ने नेतृत्व संभाला। और इस, इसी समय भामाशाह के त्याग की जो कहानी है वो भी हम पढ़ते हैं कि किस तरीके से सेठ भामाशाह ने अपनी समस्त पूंजी जो है वो महाराणा प्रताप को आगे लड़ने के लिए दे दी। ठीक है, अबुल फजल ने इस युद्ध को एक नए नाम से जाना है और इस युद्ध को उन्होंने खमनौर का युद्ध कहा है। इसी युद्ध को बनास का युद्ध भी कहा जाता है। इसी युद्ध को दोस्तों गोगुंदा का युद्ध भी कहा जाता है और इसी युद्ध को थर्मोपल्ली के नाम से भी जाना जाता है। तो गोगुंदा का युद्ध, खमनौर का युद्ध, बनास का युद्ध, थर्मोपल्ली का युद्ध, हल्दी घाटी का युद्ध, ये सब एक ही युद्ध के नाम हैं। हल्दी घाटी के इस यह जो युद्ध है हल्दी घाटी का, यह अनिर्णायक युद्ध माना जाता है। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा, हाल ही में राजस्थान सरकार ने फैसला लिया है, उन्होंने कुछ तथ्यों के आधार पर, कुछ शोध के आधार पर यह पाया है कि इस युद्ध में महाराणा प्रताप ही विजयी हुए थे। और आगे आने वाले सिलेबस में जो आप पढ़ोगे तो आप पाओगे कि इस युद्ध की जो विजय है वो किसके पक्ष में लिखी जाएगी, वो लिखी जाएगी महाराणा प्रताप के। ओके, यहाँ पर हल्दीघाटी के इस युद्ध से फ्री होने के पश्चात हम देखेंगे कि अकबर ने इस पर चित्तौड़ पर अधिकार कर लिया और चित्तौड़ का नाम बदल कर रख दिया दोस्तों मोहम्मदाबाद। क्या नाम रखा? मोहम्मदाबाद। मैंने राजस्थान की डिटेल लेक्चर सीरीज में भी इसको अच्छे से समझाया है, यदि आपने नहीं देखी है तो आप राजस्थान की हिस्ट्री की लेक्चर सीरीज भी देख सकते हैं।
हल्दी घाटी से फ्री होने के पश्चात जो अकबर है वो गुजरात की ओर चलता है। और गुजरात को वो जीतना क्यों चाहता है? क्योंकि गुजरात में बहुत सारे व्यस्तम बंदरगाह हैं जिनसे बहुत सारा आयात निर्यात का काम किया जाता है, व्यापार का काम किया जाता है। तो रेवेन्यू प्राप्ति के उद्देश्य से वो गुजरात पर अधिकार करना चाहता है। तो गुजरात पर विजय उसकी पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर जब ये सब कुछ चल रहा था उससे पहले ही हो चुकी थी, है ना। देखिए गुजरात जहां गुजरात जहां एक और कृषि की ओर दृष्टि से अत्यंत उपजाऊ था, वहीं दूसरी ओर वहां पर अनेक व्यापारिक बंदरगाह थे और वो व्यापारिक बंदरगाहों के रूप में तेजी से विकास कर रहा था। इसीलिए अकबर उसे अपने हाथों में रखना चाहता है। अकबर ने गुजरात अकबर गुजरात अभियान के समय जो वहां के शासक थे वो थे सुल्तान मुजफ्फर शाह तृतीय। जब वो पहुंचे तो गुजरात मोहम्मद शाह तृतीय जो हैं ये अधीनता स्वीकार कर लेते हैं। गुजरात के अभियान के लिए अकबर ने राजकुमार इत्माद खां को आमंत्रित किया, यानी कि उनको उन्होंने नेतृत्व सौंपा। उसके अलावा अकबर ने अपनी गुजरात विजय के उपलक्ष्य में फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया। ये सवाल आपसे कई बार पूछा जा चुका है, तो एक इंपॉर्टेंट सवाल है। और यहां पर यह ध्यान रखना है कि इसी अभियान के समय अकबर ने पहली बार समुद्र देखा और पहली बार ही उसने जहाजी सफर किया। पहली बार ही उसने जहाजी सफर किया और पहली बार ही उसकी मुलाकात किससे हुई? पुर्तगालियों से हुई। ओके, ये भी एक पॉइंट है जो एसएससी वगैरह में पूछा गया है। देन उसके पश्चात अगर हम अकबर की उत्तर पश्चिम विजयों में देखें तो उत्तर पश्चिम विजय में सबसे पहली विजय जो है वो काबुल की है, सन पंद्रह सौ इक्यासी में होती है। दरअसल काबुल में जो अकबर अकबर के समय जो काबुल का जो शासक था वो उन्हीं का एक रिश्तेदार था जिसका नाम था हाकिम मिर्जा। हाकिम मिर्जा जो है ये कहीं ना कहीं अब मुगलों के आदेश की अवहेलना कर रहे हैं और अकबर को ये पसंद नहीं आता है। तो अकबर वहां पहुंचेगा और अकबर हकीम मिर्जा से सारी गद्दी छीनकर, उसके हाथों से छीनकर अब वो क्या अपनी बहन जो उसकी सौतेली बहन है जिसका नाम है बख्तुनिसा, बख्तुनिसा बेगम को यहाँ का सूबेदार बना देता है। हालांकि ये बात अलग है कि जैसे ही यहाँ से अकबर जाएगा दिल्ली की ओर, तुरंत वो बख्तुनिसा को हटाकर पुनः जो ये व्यक्ति है हाकिम मिर्जा, ये पुनः यहाँ की गद्दी पर प्रभावशाली हो जाएगा। आगे बढ़ें। देन उसके बाद हम देखेंगे कि पुर्तगाली विद्वान जो मार्सेंट है, ठीक है, वो भी इस अभियान पर अकबर के साथ जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है अपने लिए, ठीक है। उल्लेख मिलता है कि पुर्तगाली विद्वान मॉर्सेंट जो हैं वो भी इस अभियान पर अकबर के साथ जाते हैं। उसके बाद कश्मीर विजय की हम बात करें तो सन पंद्रह सौ छियासी में अकबर के द्वारा कश्मीर भी जीता जाता है। सन पंद्रह सौ पिचासी छियासी में अकबर ने कश्मीर को विजित करने के लिए राजा भगवंत दास, ठीक है, राजा भगवंत दास जो है, भगवान दास जिनको हम कह रहे हैं, राजा भगवंत दास तथा कासिम खां के नेतृत्व में मुगल सेना वहां पर भेजी। और कश्मीर के जो राजा थे वो यूसुफजाई जनजाति जो है उसके ही एक राजा थे जिनका नाम था यूसुफ खां। अपनी बहादुरी के लिए जाने जाते थे। यूसुफ खां को पराजित किया जाता है और उन्होंने मुगल अधीनता स्वीकार कर ली। कुछ समय पश्चात यूसुफ खां के ही एक पुत्र हैं याकूब खां। याकूब खां ने वहां पर दोबारा विद्रोह कर दिया। और इसी विद्रोह को दबाते समय ध्यान रखिएगा, अकबर के प्रिय मित्र, अकबर के एक नवरत्नों में से एक व्यक्ति जिसका नाम है बीरबल, वो भी मारा जाता है, है ना। तो कई बार सवाल पूछा जाता है कि बीरबल किसके विद्रोह को दबाते हुए मारा गया, तो ध्यान रखिएगा यूसुफजाई कबीले के विद्रोह को दबाते हुए बीरबल की मृत्यु होती है। हालांकि अंततः कश्मीर को मुगल साम्राज्य का हिस्सा बना लिया जाता है। अब हम बात करेंगे थट्टा, ये थट्टा से मतलब है आज के सिंध से, ठीक है, कि सिंध की विजय किस प्रकार से होती है। थट्टा उत्तर पश्चिम क्षेत्र का एक स्वतंत्र प्रांत था, एक स्वतंत्र राज्य था। और अकबर ने, अकबर ने अब्दुल रहीम खाने खाना को, ठीक है, अब्दुल रहीम, आपको ध्यान होगा मैंने आपको बताया कि जब बैरम खां की मृत्यु हो जाती है तो बैरम खां की मृत्यु के पश्चात उसका एक बेटा है जिसका नाम है अब्दुल रहीम। इस अब्दुल रहीम को अकबर गोद लेगा और इसे बाकी काम देगा और इसकी प्रभाव, इस, इसकी विद्वता से प्रेरित होकर अकबर इसे खाने खाना की उपाधि भी देता है। तो अब्दुल रहीम खाने खाना जो है वहां का गवर्नर नियुक्त किए जाते हैं और उन्हीं, उन्होंने ही बलूची, यहाँ पर बलूचिस्तान से कहा जा रहा है, उसमें रहने वाले, निवास करने वाले जो लोग हैं वह हैं बलूची। बलूचियों का दमन करने का आदेश भी अकबर ने इसी समय दिया। आगे बढ़े। अब देखिए अकबर की यूं तो बहुत सारी विजय हैं, है ना, उनमें से कुछ महत्वपूर्ण विजय जो हैं उन्हीं को हमें समझना होता है। मैं आपकी स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ये नौर जो अकबर की प्रमुख विजय हैं, प्रमुख कहिए या हम कहें कि मैंने संपूर्ण विजयों को, अकबर की सारी विजयों को यहाँ पर एक क्रम, एक तालिका के रूप में आपके सामने लिख दिया है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। बस छोटे-छोटे फैक्ट्स हैं जिसमें आपको मिल जाएगा कि किस प्रदेश की बात हो रही है, कब वो जीता गया, वहां पर बाज बाहर कौन शासक था, वो हारा कौन, पराजित शासक कौन था और मुगल सेनापति कौन था। ये ऐसे फैक्ट बेस्ड सवाल कई बार बहुत सी परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं, तो आपके समक्ष है, आप प्लीज स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा।
चलिए ठीक है, ये तो अकबर के राजनीतिक अभियानों की बात हो गई। अब देखिए, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अकबर को कई बार अकबर महान या सम्राट अकबर भी कहा जाता है। तो अकबर को केवल क्या उसकी विजयों के लिए सम्राट या अकबर महान कहा जाता है? तो इसका जवाब होगा नहीं। अकबर को महान या अकबर को सम्राट उसकी राजनीतिक विजयों के लिए नहीं, बल्कि उसकी धार्मिक सहिष्णुता के लिए कहा जाता है। ठीक है, उसने भले ही वो एक मुगल शासक था, अन्य मुगल शासकों की भांति उसकी जो धार्मिक नीति थी वो कहीं ना कहीं सहिष्णु थी। वो हमेशा कहीं ना कहीं अन्य धर्मों का भी उतना ही सम्मान करता था जितना वो अपने इस्लाम धर्म का करता था। इसीलिए इतिहास में उसे एक विशिष्ट स्थान प्राप्त है। तो अकबर के द्वारा उसके जीवन काल में कौन-कौन से महत्वपूर्ण कार्य किए गए उनके संबंध में हम चर्चा करते हैं। तो देखिए, सन पंद्रह में उसने दास प्रथा की समाप्ति कर दी। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब युद्ध होते थे तो हारी हुई जो सेना होती थी, शासक जो होते थे, उनके परिवार वालों को, उनके सैनिकों को, सबको बंदी बना लिया जाता था, महिलाओं को बंदी बना लिया जाता था, उन्हें दास बना लिया जा-, जाता था और उनके साथ उनसे मनमाने तरीके से कार्य और अन्य काम करवाए जाते थे। तो अकबर ने सर्वप्रथम इस प्रथा पर रोक लगा दी। उन्होंने कहा कि जो पराजित शासक होगा ना तो उसके सैनिक बंदी बनाए जाएंगे, ना ही उसके परिवार वाले दास बनाए जाएंगे। तो उन्होंने दास प्रथा पर रोक लगा दी। अगले ही साल सन पंद्रह में उन्होंने तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति कर दी। पहले लोग जब तीर्थ यात्रा पर जाते थे तो उन्हें कर चुकाना पड़ता था, उस पर भी उन्होंने रोक लगा दी। देन उसके बाद पंद्रह में उन्होंने जजिया कर की समाप्ति कर दी। जजिया आपने सबने सुना होगा, जजिया कर को कई बार हम देखते हैं ये धार्मिक कर के रूप में जाना जाता है, जबकि सच्चाई ये है कि धार्मिक कर नहीं होने के अलावा ये कर कैसा था, ये कर वास्तविकता में आय कर था, यह आय के ऊपर लिया जाने वाला कर था। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। सन पंद्रह सौ इकहत्तर में उन्होंने एक नए शहर की स्थापना कर, करवाई जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश में है, जिसका नाम है फतेहपुर सीकरी। और इसकी स्थापना उन्होंने अपने ही एक जो आध्यात्मिक गुरु थे शेख सलीम चिश्ती, उन्हीं के लिए करवाई थी, उन्हीं के कहने पर करवाई थी। ठीक है, सन पंद्रह सौ चौहत्तर पचहत्तर में उन्होंने गुप्तचर विभाग की स्थापना की ताकि आंतरिक जो व्यवस्थाएं हैं वो सुदृढ़ रहें। सन पंद्रह सौ चौहत्तर में उन्होंने घोड़े दागने की प्रथा का आरंभ किया। ठीक है, हालांकि इस घोड़े दागने की प्रथा का शुरुआत सबसे पहले हमें देखने को मिलती है अलाउद्दीन खिलजी।
अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी ने घोड़े दागने और हुलिया लिखने, इसमें एक चीज और लिख लेना, हुलिया लिखने की प्रथा का प्रारंभ करवाया। हुलिया लिखना क्या होता है? दरअसल कहते हैं ना हुलिया, हुलिया कहते हैं कि आपके चेहरे के आकार, आकार कैसा है, बनावट कैसी है। तो दरअसल स्केच हम इसे इंग्लिश में एक वर्ड इसके लिए यूज कर सकते हैं। पहले फोटोग्राफी तो थी नहीं, पता चलता था कि सेना में भर्ती कोई हुआ है, उसकी जगह काम कोई और कर रहा है, कोई दुश्मन सेना का गुप्तचर कर रहा है। तो ऐसा ना हो तो अकबर ने क्या किया, उनका हुलिया लिखना आरंभ करवा दिया, उनका स्केच बनवाना आरंभ करवा दिया और समय समय पर उससे उनकी मिलान की जाती थी। सैनिकों को घोड़े दिए जाते थे, क्योंकि उस समय सैनिकों के पास क्या होता था, घोड़ा होता था और उसके हथियार होते थे। और उस समय घोड़े उस समय भी और आज भी बहुत महंगे आते हैं, ठीक है। ऐसे ये साधारण नस्ल के घोड़े नहीं होते थे, ये बहुत बेहतरीन नस्ल के घोड़े होते थे जो युद्ध में काम लिए जाते थे। तो हर समय युद्ध होता नहीं था, तो जो सैनिक थे वो इन घोड़ों की कालाबाजारी करने लग गए। इसी कालाबाजारी को रोकने के उद्देश्य से अकबर ने घोड़ों को दागना स्टार्ट किया। दागने का मतलब जलाकर उनके ऊपर विशेष प्रकार का चिन्ह बनाना आरंभ कर दिया, यानी कि वो राजकीय घोड़े हो गए। उनकी खरीद फरोख्त पर क्या लगा दी, रोक लगा दी। तो इसे कहते हैं घोड़े दागने की प्रथा और हुलिया लिखना। सन 1575 में मनसबदारी व्यवस्था की शुरुआत की गई। अब मनसबदारी क्या होता है? अगर हम मनसबदार की बात करें, मुझे याद है कि पिछले बार इन जो हमारा जो आईबी का जो एग्जाम हुआ था, है ना, इंफॉर्मेशन ब्यूरो का, और वो आईबी का जो एग्जाम हुआ, उस आईबी के एग्जाम में पूछा गया कि अकबर ने मनसबदारी की प्रथा को कहां से ग्रहण किया। तो ध्यान रखिए, अकबर ने यह व्यवस्था मंगोलिया से ग्रहण की थी। कहां से? मंगोलिया से, ठीक है। अब देखिए मनसबदारी होती क्या है, इसे हम आसान भाषा में समझें तो मनसबदारी का मतलब है रैंक, श्रेणी, या हम इसे कह सकते हैं पदक्रम। देखिए कई बार हम देखते हैं कि हम आ, किसी पुलिस वाले को देखते हैं तो हम उसके कंधे पर देखते हैं कि भाई आ, टू स्टार है तो हम समझ जाते हैं कि वो सब इंस्पेक्टर है, एक स्टार है तो वो मतलब एएसआई है, ठीक है। तो ऐसे हम पता लगा लेते हैं। दरअसल वो उससे पता चल जाता है कि उसका औहदा क्या है। तो अकबर तो पूरे देश का सम्राट था, उसके अधीन छोटी बड़ी रियासतों के बहुत सारे शासक काम करते थे। तो वहां पर सब शासकों की जो अकबर की नज़र में ये जो कौन सा शासक कितना महत्व रखता है, उसके लिए उन्होंने उनको नंबर देना स्टार्ट किया। ये जो नंबर था इसी को मनसब कहा गया, जो 10 से शुरू होकर कहां तक जाता था दोस्तों, ये 10 से शुरू होकर और 10,000 तक था। अब मैं आपको यहां पर बता दूं कि 10 से लेकर 7,000 तक के मनसब तो दिए जाते थे अकबर के अधीन जो राजा थे, और 7,000 से लेकर और 10,000 तक का मनसब जो दिया जाता था वो दिया जाता था मुगल राजकुमारों को या मुगल मुगल परिवार से संबंधित किसी विशिष्ट व्यक्ति को। हालाँकि शाहजहां ने इसकी संख्या को आगे बढ़ा दिया और पूरे मुगल साम्राज्य में अगर सबसे बड़ा मनसब यदि किसी को मिला तो वो कौन था? वो था शाहजहां का बड़ा पुत्र दारा शिकोह, जिसको शाहजहां ने चालीस हजार का मनसब प्रदान किया था। यही ये मनसब ही तय करता है कि किसकी कितनी सैलरी होगी, किसके पास कितने अधिकार होंगे। अब इसको थोड़ा सा और समझे तो मनसबदारी दो सेक्शन में डिवाइड होती है, ठीक है। एक हिस्सा होता है जात और एक हिस्सा होता है सवार। देखिए, जात का मतलब तो है वही रैंक से, ठीक है, यानी कि श्रेणी। अब देखिए, जैसे मान लीजिए अकबर ने मानसिंह को सात हजार का मनसब प्रदान किया, तो इसका मतलब मानसिंह की जात है सात हजार की, ठीक है, और सात हजार उसे सवार भी दिया गया। तो इसका मतलब यह है कि मानसिंह को यह छूट है कि वो अपने अधीन अपनी पर्सनल सेना में अधिक से अधिक सात हजार सैनिक रख सकता है, ठीक है। तो ये इस तरीके से काम करता था। ओके, चलिए, तो ये थी मनसबदारी व्यवस्था जो सन 1575 में प्रारंभ की गई। सन 1575 में ही अकबर ने फतेहपुर सीकरी में इबादत खाने की शुरुआत की। इबादत खाना, इबादत खाना क्या होता है दरअसल, जैसे आपने ये शब्द जो है ये फारसी भाषा का शब्द है। इबादत खाना, कपड़ खाना, चित्र खाना, कारखाना, जहां पर कुछ काम करते हो। इबादत का मतलब होता है प्रेयर या प्रार्थना। अकबर ने क्या किया कि अकबर की जो रुचि थी वो धर्मों में बहुत थी, धर्म के रीति रिवाजों में बहुत थी। तो अकबर ने क्या किया कि शुरुआत में केवल मुस्लिम धर्म गुरुओं से धर्म के ऊपर विचार विमर्श करने के उद्देश्य से उसने इबादत खाने की स्थापना करवाई। हालाँकि सन 1578 में ये सबके लिए खोल दिया गया और उन्होंने सभी धर्मों के आचार्यों को इसमें निमंत्रित किया, आमंत्रित किया और उनके साथ धर्म के ऊपर विचार विमर्श किया कि धर्म में क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। उसके अलावा सन 1577 में उन्होंने सिख गुरु रामदास को 500 बीघा जमीन प्रदान की और यहीं पर, यहाँ पर आप देखेंगे कि अमृतसर शहर बसाया गया। आगे चलें तो आगे हम देखें तो सन 1578 में इबादत खाने को सभी धर्मों के लिए खोल दिया गया। अभी अकबर ने काम तो सही किया था, बहुत सारे लोग इसमें शामिल होते हैं। तो कई बार यहाँ से सवाल दे दिया जाता है दोस्तों कि अकबर के समय में जो इबादत खाना था जब सभी धर्मों के लिए खोला गया तो कौन-कौन से हिंदू आचार्य उसमें शामिल हुए, कौन-कौन से मुस्लिम गुरु हुए, कौन-कौन से पारसी हुए। तो ऐसे सवाल कई बार पूछ लिए जाते हैं बड़े एग्जामों में। तो यह आपके समक्ष मैंने एक सूची प्रस्तुत की है।
कि हिंदुओं के तरफ से देवीलाल तथा पुरुषोत्तम, ठीक है, देवीलाल तथा पुरुषोत्तम नामक दो साधु संतों से बाद खाने में भाग लेने पहुंचे। पारसियों की तरफ से मेहरजी राणा, इन्होंने ही सूर्य नमस्कार सबक सिखाया, दस्तूर जी राणा पहुंचे। ईसाइयों की तरफ से अक्वा बीबा और मॉर्सेंट, ये इनसे मिलने पहुंचते हैं। और जैनियों की तरफ से हरि विजय सूरी और जिनचंद्र सूरी, ये दो पहुंचते हैं। हरि विजय सूरी की विद्वता से प्रेरित होकर उन्होंने उनको जगत गुरु की उपाधि प्रदान की और जिन जिनचंद्र सूरी को 200 बीघा जमीन प्रदान की और साथ में युग प्रधान की उपाधि भी उन्हें प्रदान की जाती है। ठीक है, तो ये कई बार पूछ लिए जाते हैं, तो आप ये ध्यान रख सकते हैं। वापस आते हैं कि सन पंद्रह सौ उनहत्तर में उन्होंने मजहर की घोषणा की। ये मजहर क्या होता है, तो देखिए समझिएगा कि अकबर जो, आ, मुस्लिम धर्म के संबंध में अंतिम निर्णय लेने की जो पावर थी वो किसी सम्राट या बादशाह के पास नहीं थी, बल्कि वो किसके पास थी, वो मुस्लिम धर्म गुरुओं के पास थी। और मुस्लिम धर्म भी शिया और सुन्नी में बटा हुआ था, तो कहीं ना कहीं ये मुस्लिम धर्म गुरु अपनी इच्छा के अनुसार, अपने फायदे के अनुसार निर्णय देते थे और अकबर इस चीज़ से काफ़ी परेशान था। तो अकबर ने घोषित किया सन पंद्रह सौ उन्यासी में कि धर्म के संबंध में, इस्लामिक धर्म के, मुस्लिम धर्म के संबंध में अंतिम निर्णय लेने का अधिकार जो होगा वो स्वयं सम्राट के पास होगा। इसी को मजहर की घोषणा कहा जाता है। और इससे जो मुस्लिम मुल्ला मौलवी थे वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा उनसे नाराज होते हैं और वो उनके खिलाफ फतवा भी जारी करते हैं। अकबर ने सन पंद्रह सौ अस्सी में अपने पूरे साम्राज्य को बारह सूबों में बांट दिया। अब देखिए, कई बार सवाल पूछा जाता है कि मुगल साम्राज्य कितने प्रांतों में विभक्त था। यहाँ पर सूबे का मतलब स्टेट से है, प्रांत से है। तो देखिए आपको ध्यान रखना है, इनकी सूबों की संख्या थी बीस, जो अकबर के, औरंगजेब के शासनकाल में होती है। और मुगल साम्राज्य को प्रांतों में बांटने की प्रथा जो शुरू करता है वो कौन करता है, अकबर करता है। और अकबर ने प्रारंभ में अपने साम्राज्य में कितने सूबे बनाए, बारह। ठीक है, टोडरमल द्वारा दहसाला प्रणाली की शुरुआत की गई। अब दहसाला क्या होता है, देखिए समझिएगा। अधिकतर राजा जो थे वो संपूर्ण जो देश था उसमें एक ही तरह की, की वो प्रणाली लागू करते थे कि भैया उपज का एक बटे तीन हिस्सा देना पड़ेगा, उपज का एक बटे चार हिस्सा देना पड़ेगा। अब समझिए, अगर मान लीजिए टैक्स का जो रेट है वो एक बटे तीन है, तो एक बटे तीन जो रेवेन्यू है वो पंजाब का किसान आसानी से दे सकता है, लेकिन राजस्थान का किसान नहीं दे पाएगा। उसकी क्या वजह है? क्योंकि दोनों की जमीनों की और सिंचाई और कृषि की दशाएं जो हैं वो विभिन्न हैं, अलग-अलग हैं। तो अकबर को जब ये पता लगा तो उन्होंने टोडरमल की सहायता से ले सहायता लेकर अपने साम्राज्य की जितनी भी कृषि योग्य भूमि थी उसे चार हिस्सों में बांट दिया। कितने हिस्सों में? चार हिस्सों में। कौन-कौन से चार हिस्से?
पहली भूमि कहलाई पोलज भूमि, दूसरी भूमि कहलाई परती भूमि, तीसरी भूमि कहलाई चच्चर और चौथी भूमि कहलाई बंजर। तो देखिए, पोलज भूमि में उस भूमि को रखा गया जो उपजाऊ है और जो प्रतिवर्ष फसल देती है, जो प्रतिवर्ष अच्छी फसल देती हो, उस भूमि को क्या कहा गया? उसको कहा गया पोलज भूमि। परती भूमि ऐसी भूमि परत, यानी कि परत छोड़ते हैं ना हम कई बार, तो जो दो वर्ष में, जो दो वर्षों में एक बार अच्छी फसल दे, तो उसे क्या कहा गया? उसे परती भूमि कहा गया। चच्चर भूमि ऐसी होती थी जो चार, तीन या चार वर्षों में, तीन या चार वर्षों में एक बार फसल दे, और ऐसी फसल, ऐसी भूमि जो पांच या अधिक, पांच या अधिक वर्षों में केवल एक बार ही फसल दे, तो ऐसी भूमि को कहा गया बंजर भूमि। ठीक है, तो इनका टैक्सेशन भी उसी तरीके से तय किया गया। सबसे ज्यादा टैक्स पोलस से लिया गया, देन परती, देन चच्चर और सबसे कम बंजर से। इसमें किसानों को भी सुविधा रही और अकबर को भी कहीं सुविधा देखने को मिली। अब देखिए यहाँ पर हो गया, हमने दहसाला प्रणाली देखी। अब हम देखेंगे सन 1580 में पुर्तगाली मिशन भी आता है, ठीक है, ये कोई ऐसा इंपॉर्टेंट फैक्ट नहीं है। सन 1582 में इबादत खाना बंद कर दिया गया। बयासी में ही दीन ए इलाही की घोषणा की गई। ये अकबर की मूर्खता का प्रमाण पत्र माना जाता है कि अकबर अपने अंतिम समय में तो पागल जैसा हो गया, ठीक है। उन्होंने क्या किया कि मजहर की घोषणा जैसे ही की तो कहा जाता है कि वो बहुत घमंडी भी हो गए। तो उन्होंने एक नए और क्योंकि वो सभी धर्म गुरुओं से मिलते थे, तो उन्होंने सभी धर्मों की अच्छी अच्छी बातों का संकलन करके एक नए धर्म की शुरुआत की, जिसे कहा गया क्या, जिसे कहा गया ए, दीन ए इलाही। एक नए धर्म की शुरुआत कर दी दीन ए इलाही की। हालांकि उसमें काफी कोशिश करने के बाद भी केवल कुल 18 लोग शामिल हुए और एकमात्र हिंदू बीरबल था जो उसमें शामिल हुआ, और कोई हुआ भी नहीं। दीन इलाही में अगर आपको शामिल होना था तो आपकी संपत्ति, आपकी जितनी भी जमीन है, ठीक है, आपका मान सम्मान है, वो सब सौंपना पड़ता था अकबर को। देन उसके बाद रविवार के दिन उसे दीन इलाही धर्म में दीक्षित किया जाता था और इबादत खाने में बृहस्पतिवार के दिन चर्चा होती थी। तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके अलावा पंद्रह सौ तिरासी में एक नया संवत चलाया। पहले हिजरी संवत चलता था जो इस्लामिक संवत है, उसकी जगह उन्होंने इलाही संवत चलवाया, जो आगे चलकर जहांगीर द्वारा हटा दिया जाएगा। और कुछ निश्चित दिनों पर उन्होंने पशुवध पर भी रोक लगा दी। जैन आचार्यों के कहने पर उन्होंने पशुवध पर रोक लगा दी।
अब हम बात करते हैं, जैसा कि मैंने इसके बारे में आपको बता ही दिया था, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब बात करते हैं अकबर के नवरत्नों की। ये अकबर के दरबार में आपने सुने होंगे बहुत नवरत्न थे, ठीक है। गुप्त काल में भी हमने नवरत्न देखे हैं, अब हम यहाँ पर भी नवरत्न देख रहे हैं कि अकबर के कौन कौन से नवरत्न थे। कई बार उच्च बिचटे एग्जामों में ऐसे सवाल पूछ लिए जाते हैं, है ना। नवरत्नों के याद तो हमें नाम तो याद रह जाते हैं, लेकिन उनका काम क्या था वो नहीं पता होता है। तो देखिए, सबसे पहले बीरबल जो है, बीरबल का जन्म कालपी में ब्राह्मण परिवार में हुआ। बचपन का नाम महेश दास था। ये एक कुशल वक्ता थे, कहानीकार थे और एक कवि भी थे। ओके, उसके अलावा अबुल फजल, अबुल फजल के बारे में आप जानते ही हैं, एक बहुत बेहतरीन लेखक थे, इतिहासकार थे। इन्होंने अकबरनामा ग्रंथ की रचना की। अकबरनामा का जो अंतिम भाग है दोस्तों वो कहलाता है आइन ए अकबरी। आइन शब्द का मतलब, आइन जहां भी आ जाए तो याद रखना आइन का मतलब होता है नियम। क्या होता है? नियम, अकबर के नियम, ठीक है। इसकी रचना अबुल फजल ने की। टोडरमल जो थे ये वित्त मंत्री थे इनके। इन्होंने भूमि संबंधी जितने भी सुधार थे वो इन्होंने किए और इसी कारण इन्हें गुजरात का दीवान भी नियुक्त किया जाता है। जो दहसाला प्रणाली थी, इस दहसाला प्रणाली की जो रूपरेखा तैयार की थी वो भी किसने की थी? इसी टोडरमल ने की थी। आगे तानसेन संगीत गुरु थे, बहुत भयानक संगीत इनके माना जाता है, बहुत बेहतरीन संगीत इनका माना जाता है। ग्वालियर में इनका जन्म हुआ। रामतनु पांडे इनका असली नाम, नाम था। इनकी गायकी में अगर हम देखें तो मियाँ की तोड़ी, मियाँ का मल्हार आदि फेमस हैं। मानसिंह जो थे वो कछवा राजपूत थे, एक बेहतरीन कुशल योद्धा थे, कुशल प्रशासक थे, है ना। और शुरुआत से ही आ जाते हैं ये। और मैं आपको बताऊं कि राजा जो थे भारमल, उनके पुत्र पौत्र थे, ठीक है। आगे हम देखें तो इन्होंने मुगल साम्राज्य विस्तार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अब्दुल रहीम खाने खाना जो हैं ये बैरम खां के पुत्र थे, जिन्हें वो गोद लेते हैं और इन्हें को आगे चलकर वो खाने खाना की उपाधि प्रदान करते हैं। और अब्दुल रहीम खाने खाने के बारे में सबसे महत्वपूर्ण पूछा जाने वाला सवाल ये है कि इन्होंने बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किया। हालांकि इससे पहले पायंद खाना भी उनका फारसी में अनुवाद किया था और अंग्रेजी में श्रीमती बेवरिज ने उसका अनुवाद किया था। फैजी अबुल फजल का बड़ा भाई है, ठीक है। अकबर के दरबार में राजकवि के पद पर था, ठीक है। लीलावती का फारसी में इन्होंने अनुवाद किया। मुल्ला दो पाजा ये सलाहकार थे और हकीम हुकाम जो थे ये उनके रसोईया थे, रसोई घर के प्रमुख थे, ठीक है, सैफ थे आप ऐसा कह सकते हैं, है ना। चलिए, ये हमने आज अकबर के संबंध में जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य थे उनके संबंध में हमने जाना। आई होप आपको पसंद आया होगा। जल्दी हम मुगल साम्राज्य मुगल साम्राज्य के बाद जल्दी मैं एक मैराथन क्लास आप सभी के लिए एंशिएंट हिस्ट्री पर भी लेकर आऊँगा, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।